हेलो दोस्तों, मेरा नाम रितिका गुप्ता है और मैं CHSL 2018 से sorting assistant के पद पर सिलेक्टेड हूँ। आज मैं आपको अपनी जॉब PASA के जॉब प्रोफाइल के बारे में बताऊंगी। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये जो PASA post होती है ये मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंतर्गत आती है और मिनिस्ट्री ऑफ और जिसकी वैकेंसी हर साल SSC के द्वारा निकाली जाती है। पहले ये जो पोस्ट थी ये SSC CHSL के माध्यम से आती थी, परंतु अब यह पोस्ट SSC CGL के माध्यम से आती है। और अगर हम इसके जॉब प्रोफाइल के बारे में बात करें तो sorting assistant, जैसा कि हमें इसके नाम से ही पता चलता है कि इनका काम सॉर्टिंग करना होता है। और ये sorting assistant की जो ड्यूटी होती है वो RMS में लगाई जाती है। RMS जिसका पूरा नाम होता है railway mail service. Railway mail service यानी कि रेलवे से जो मेल आते हैं वो सबसे पहले RMS में ही आते हैं, जिसकी सॉर्टिंग करनी पड़ती है sorting assistant को। उसके बाद वो सॉर्ट किए हुए मेल सारे पोस्ट ऑफिस में डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए जाते हैं। तो sorting assistant की job timing के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी। sorting assistant का जो वर्क होता है वो जनरली 3 सेट में चलता है। तो जो फर्स्ट सेट होता है वो मॉर्निंग 6 AM to 2 PM होता है और जो सेकंड सेट होता है वो 2:20 PM to 10 PM होता है और जो तीसरा सेट होता है वो आपका 6 PM से स्टार्ट होकर मॉर्निंग 6 AM तक रहता है। तो आपने इसमें देखा कि पहले और दूसरे जो सेट की टाइमिंग थी उसमें सिर्फ 8 आवर्स का था और जबकि जो तीसरा सेट का टाइमिंग है वो 12 आवर्स का है। तो जो भी सॉर्टिंग स्टाफ होता है वो अगर फर्स्ट या सेकंड सेट में हमारा ड्यूटी करते हैं तो उन्हें वीक में सिर्फ एक ऑफ ही दिया जाता है और जबकि जो सॉर्टिंग स्टाफ हम तीसरे सेट में ड्यूटी करते हैं, शाम वाले सेट में ड्यूटी करते हैं, तो उनको एक अगले दिन का ऑफ भी दिया जाता है। तो यहाँ पे हम ये देखें तो यह जाता है sorting assistant के पद पर अगर हम सिलेक्ट होते हैं तो हमें पढ़ाई का पर्याप्त समय मिल जाता है। और हम इसी तरीके से अगर postal assistant के जॉब प्रोफाइल के बारे में बात करें तो उनको postal assistant की ड्यूटी जो होती है वो पोस्ट ऑफिस में होती है और जहाँ पर काउंटर जनरली स्टार्टिंग में जो postal assistant होते हैं उनको काउंटर प्रोवाइड किया जाता है, जिनमें बुकिंग काउंटर होते हैं, बुकिंग काउंटर ही दिया जाता है जिसमें पार्सल बुकिंग या स्पीड पोस्ट बुकिंग की जाती है। और अगर हम postal assistant की job timing के बारे में बात करें तो ये मॉर्निंग 9 AM से 5 PM तक की होती है। तो दोनों पोस्ट के अपने अपने फ़ायदे हैं। अगर आप sorting assistant चूज़ करते हैं तो आपको, अगर आप सुबह ड्यूटी करते हैं तो आपको शाम को टाइम मिल जाता है और अगर आप शाम को ड्यूटी करते हैं तो आपको सुबह टाइम मिल जाता है। और इसके साथ ही इसके और अदर बेनिफिट्स भी हैं, like आपको इसमें आप हफ्ते में किसी भी दिन आप ऑफ़ ले सकते हैं। इसमें आपका कोई एक ऐसा फ़िक्स नहीं होता कि आपको सैटरडे ही मिलेगा या संडे ही मिलेगा। आप अपनी सुविधा अनुसार या अरेंजमेंट के हिसाब से आपको हफ्ते में किसी भी दिन एक दिन ऑफ़ दे दिया जाता है। इसमें हम पढ़ाई की बात करें तो हमें पढ़ाई के लिए पर्याप्त टाइम मिल जाता है। ये और जो sorting assistant पोस्ट होती है, इस पोस्ट में जो जनरली हमारा काम रहता है ये सिर्फ कंप्यूटर वर्क ना होकर इसमें फ़िज़िकल वर्क भी रहता है, क्योंकि सॉर्टिंग काम हमें होता है यानी कि डाकों की छटाई करना, इसका मतलब हमें इसमें फ़िज़िकल वर्क भी करना पड़ता है। तो और ये पोस्ट जो है जनरली girls के लिए अच्छी नहीं मानी जाती है। तो अगर girls चूज़ करना चाहें तो postal assistant को प्रेफरेंस दे सकती हैं, क्योंकि उसमें जो काम होता है आपका एक जगह पर बैठकर आराम से आप कंप्यूटर पे पूरा दिन वर्क कर सकते हैं। और लेकिन जो अगर फिज़िकल एक्टिविटीज़ में इंटरेस्टेड रहते हैं तो वो sorting assistant चूज़ कर सकते हैं, ताकि इससे आपकी सिर्फ आपको कंप्यूटर का ही लोड नहीं सहना पड़ता है, जबकि आपको फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ भी करने को मिल जाती हैं, like आपका फ़िज़िकल वर्क भी आपका हो जाता है। तो ये हुई sorting assistant और postal assistant की जॉब प्रोफाइल के बारे में। अब sorting assistant में एक और ख़ास बात है कि इसमें जो मेल स्टाफ होता है, मेल सॉर्टिंग स्टाफ होता है, उनकी ड्यूटी ट्रेन पर भी दी जाती है। ट्रेन पे जो हमारे इंडिया पोस्ट के सेक्शन चलते हैं उनमें एक मेल सॉर्टिंग स्टाफ को दिया जाता है, जो एक दिन यहाँ से डेस्टिनेशन तक जाने पर एक दिन लगता है और वहाँ पर रेस्ट हाउस में एक दिन स्टे होता है और नेक्स्ट डे वहाँ पे हम वापस आ जाते हैं। तो हमारी 3 दिन की ड्यूटी के बाद हमको 2 दिन का ऑफ मिलता है। तो ये भी एक अच्छा फ़ायदा है कि आप 3 दिन की ट्रेन की ड्यूटी करने के बाद आप 2 दिन आराम से रेस्ट कर सकते हैं और इसमें भी आपको पर्याप्त टाइम मिल जाता है, जबकि postal assistant में इस प्रकार की कोई सुविधा नहीं है। और अगर हम workload की बात करें तो workload sorting assistant में मॉडरेट रहता है, इवन हम कह सकते हैं थोड़ा सा ज़्यादा ही रहता है, क्योंकि यहाँ पे हमें टारगेट्स भी दिए जाते हैं, क्योंकि ये रेलवे की तरफ से जो मेल आता है तो हमें वो टारगेट अचीव करना कंपलसरी होता है, परंतु ये काम हम अपना टारगेट उन 8 घंटे के आवर्स में कर सकते हैं। और postal assistant के अपने अलग तरीके के टारगेट्स रहते हैं। और इसके बाद हम प्रमोशन एस्पेक्ट्स की बात करें तो प्रमोशन एस्पेक्ट्स में जो sorting assistant और postal assistant प्रमोशन के मामले में बहुत ही बेकार डिपार्टमेंट है, क्योंकि यहाँ पे जो ऐसा कि हमें बताया गया या ऐसा हमें पता है कि जो एसएससी के द्वारा ये पोस्ट होती है ये 2400 ग्रेड पे पर होती है और इसका प्रमोशन जो होता है वो 10 साल बाद होता है, वो भी 2800 ग्रेड पे पर। तो ये प्रमोशन के मामले में काफ़ी बहुत ही लूज़ डिपार्टमेंट है और परंतु इसका दूसरा फ़ायदा इसका ये थोड़ा ड्रॉबैक है। परंतु हम अगर इसके और फ़ायदे के बारे में जानें तो इसका एक फ़ायदा और सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि आपको इसकी पोस्टिंग होम स्टेट पे मिल जाती है। इसका कारण ये है कि जो sorting assistant और या postal assistant की वैकेंसी है ये सबसे ज़्यादा आती हैं और इनके ऑफिसेस ऑल ओवर इंडिया होने की वजह से हमें इनकी पोस्टिंग ईज़िली होम स्टेट में मिल जाती है। और इसमें एक और फ़ायदा कि आपको अगर कहीं गलती से अगर या आपकी रैंक ख़राब होने की वजह से आपको साउथ में या किसी अन्य बिना मन की लोकेशन पर आपको या घर से दूर वाली लोकेशन पर आपको मिल जाता है तो आप एक साल बाद रूल 38 अप्लाई करके अपना ट्रांसफ़र करवा के अपने होम स्टेट आ सकते हैं ईज़िली। तो ये सबसे अच्छा फ़ायदा है इस पोस्ट में कि हम अपना एसएससी से सिलेक्ट होने के बाद ट्रांसफ़र करवा के होम स्टेट ईज़िली प्राप्त कर सकते हैं। और चाहे इसकी salary के बारे में बात करें अगर, तो ये salary ये 2400 ग्रेड पे की पोस्ट है जिसकी salary वाई सिटी में लगभग 42,000 के करीब बनती है। अगर एक्स सिटी, वाई सिटी और जेड सिटी की salary के बारे में और डिटेल से जानना चाहते हैं तो मुझे प्लीज़ कृपया कमेंट करके बताइए, तो मैं आपको इसके लिए एक डिटेल वीडियो बनाकर बता दूंगी। और अगर sorting assistant या postal assistant में और फैसिलिटी की बात करें तो इसमें as a central government employee होने के तहत हमें सेंट्रल हेल्थ, CGHS और LTC की सुविधा भी मिलती है। CGL assistant, इसमें जो छुट्टियां होती हैं हमें सेंट्रल गवर्नमेंट की लीव रूल के अकॉर्डिंग 8 CL मिलती हैं, 6 महीने में 15 EL और नेक्स्ट 6 मंथ में आपकी 15 EL वापस से क्रेडिट हो जाती हैं। 2 आपको रेस्ट्रिक्टेड हॉलीडेज़ मिलती हैं। और इस जॉब की सबसे खास बात यह है कि आप इसमें फ्यूचर के लिए आराम से ईजिली टाइम निकाल सकते हैं। अगर आप इसमें इतना पर्याप्त टाइम मिलता है कि आप अपनी पढ़ाई को और अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि आपको मॉर्निंग में ही 8 आवर्स जाना होता है, उसके बाद 2 बजे के बाद आप फ्री होते हैं, या अगर आप सुबह शाम वाला सेट चूज़ करते हैं तो आपके लिए सुबह वाला पूरा दिन फ्री होता है। तो इसमें आप पढ़ाई के लिए पर्याप्त टाइम निकाल सकते हैं फ्यूचर के लिए। चूँकि ये डिपार्टमेंट बहुत अच्छा तो नहीं है, बट ये है कि आप स्टार्टिंग में इसको अचीव करने के बाद आप इसको छोड़िए नहीं और आप इसको इस पद पर काम करते हुए भी आप अन्य पदों की तैयारी कर सकते हैं। तो ये अब आप sorting assistant या postal assistant के बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो कृपया कमेंट करके मुझे बताइए, मैं आपको एक अन्य वीडियो बनाकर और वापस में इस डिटेल से बताऊंगी। Thank you.